अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ठीक है सब? हाँ जी, अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। बहुत सारी दुआएं आप लोगों के लिए। स्टूडेंट्स, आज हमने poem try again unit 3 की बुक एक्सरसाइज पेज नंबर 33 करना है। यहाँ पे एडजेक्टिव गिवन है एंड डिग्रीज ऑफ एडजेक्टिव को कंपेयर किया गया है। ठीक है, देखें जी, एडजेक्टिव किसको कहते हैं? ये लिखा एडजेक्टिव जाता है, पढ़ा एडजेक्टिव जाता है, क्योंकि इसमें डी साइलेंट होता है, एडजेक्टिव पढ़ते हैं। इसमें सिफ्त को उर्दू में एडजेक्टिव कहते हैं, एडजेक्टिव को उर्दू में इसमें सिफ्त कहते हैं। इसमें सिफ्त होता है किसी भी नाउन की खूबी या खामी। ठीक है, जैसे हम कहते हैं लाहौर बड़ा शहर है, Lahore is a big city. अब बिग जो है ये इसकी खूबी है। मैं कहती हूँ, मैं कहती हूँ, अ, सलमा मोटी लड़की है। अब सलमा जो है ये इसकी सिफ्त है, वो मोटी है। आगे कहते हैं ये कपड़ा मोटा है, पतला है, शरबत ठंडा है, अ, सालन गरम है, अ, इसके अलावा, अ, खीर मीठी है, मिठाई स्वीट्स होती हैं। अच्छा जी, ऐसी चीज़ें जो आपकी खूबी या खामी को बयान करती हैं वो सब की सब एडजेक्टिव कहलाती हैं। एडजेक्टिव की डेफिनेशन है a word that modify the meanings of a noun tells something more about a noun is called an adjective. इसमें सिफ्त को एडजेक्टिव कहा जाता है, किसी भी नाउन की खूबी या खामी। अब हमारा मेन कंसर्न इसमें डिग्रीज ऑफ एडजेक्टिव के साथ है कि एडजेक्टिव की कितनी डिग्रीज होती हैं। तो जनाब एडजेक्टिव की तीन डिग्री होती हैं, positive, comparative and superlative degree. Positive होती है पहली खूबी, एक खूबी अकेले, जैसे मैंने कहा दही खट्टा है, ठीक है, वो दही का था, सिर्फ एक दही था, उसकी वो खूबी थी कि वो खट्टा था। अब क्या है, दूध सफ़ेद है। अब दूध की खूबी ये है कि वो वाइट होता है, मिल्क इज़ वाइट। तो अब वाइट जो है वो उसकी खूबी है, उसको हम पॉजिटिव डिग्री कहते हैं। सेकेंड डिग्री होती है कंपैरेटिव। कंपैरेटिव का मतलब है when we compare two things, जब दो चीज़ों को जब दो चीज़ों का आपस में मुवाज़ना किया जाता है, कंपैरिजन किया जाता है, तो वो कंपैरेटिव डिग्री बन जाती है। क्लियर? यानी यहाँ पे मैंने कहा अली एक अच्छा लड़का है, अली एक अच्छा लड़का है, अली इंटेलिजेंट है, इंटेलिजेंट जो है वो अब इसकी खूबी है। अब मैंने अली के साथ असद को भी कंपेयर कर दिया, अली और असद दोनों भाई हैं, अली असद से ज़हीन है। अब यहाँ पे दो चीज़ों का कंपैरिजन हुआ तो यहाँ पे ये कंपैरेटिव डिग्री बन गई। ये हमेशा याद रखिएगा, जब दो चीज़ों को कंपेयर करेंगे, उनकी क्वालिटीज़ को, खूबियों को या उनकी नेगेटिव या पॉजिटिव सेंस में देखेंगे तो वो हमेशा कंपैरिजन होता है और वो कंपैरेटिव डिग्री बन जाती है। क्लियर? अब देखें सुपरलेटिव। सुपरलेटिव है सबसे बड़ी, जिसमें यहाँ पे वहाँ पे पॉजिटिव में एक था, कंपैरेटिव में दो हैं और सुपरलेटिव में दो या दो से ज़्यादा ज़्यादा चीज़ों को जब कंपेयर किया जाता है तो वो सुपरलेटिव डिग्री बन जाती है। Clear? Big bigger biggest, tall taller tallest, ऐसे तमाम वर्ड्स। अब इनकी पहचान क्या है? अब यहाँ पे देखें जी, पॉजिटिव डिग्री में अगर खूबी सिर्फ टॉल आई है तो कंपैरेटिव में टॉलर होगी और सुपरलेटिव में टॉलेस्ट होगी। तो यहाँ से एक बात पता चली, कंपैरेटिव डिग्री में ई आर इस्तेमाल होता है, ठीक है, और सुपरलेटिव डिग्री में ई एस टी इस्तेमाल होता है। क्लियर? जैसे मैं क्लास से तीन बॉयज़ लेती हूँ, मैं कहती हूँ अली, अहमद एंड फैज़ान। अली टॉल है, अहमद टॉलर है और फैज़ान टॉलेस्ट है। इन तीनों का मैंने कंपेयर कंपैरिजन किया तो एक पर्सन टॉल हुआ, दूसरा टॉलर हुआ और थर्ड टॉलेस्ट हुआ। बड़ा, उससे बड़ा, सबसे बड़ा। क्लियर? जब भी सुपरलेटिव डिग्री हो उसके साथ ई एस टी आए तो उसके साथ हमेशा दा इस्तेमाल होता है। जहाँ पे भी सुपरलेटिव डिग्री आएगी और ई एस टी लगेगा तो वो दा के साथ यूज़ होगी, और ई आर जहाँ पे भी आता है वो सेकंड डिग्री होती है, कंपैरेटिव डिग्री होती है और उसमें ई आर यूज़ होता है। देखें जी, अब हमें ये पता चला कि जो सुपरलेटिव डिग्री है वो हमेशा ई एस टी पे एंड होती है और कंपैरेटिव डिग्री ई आर पे एंड होती है। इसके अलावा बहुत से ऐसे वर्ड होते हैं जिसमें ई आर और ई एस टी नहीं लग सकता, लाइक इंटरेस्टिंग, इंटरेस्ट, ठीक है, इंटरेस्टिंग लगा लेते हैं। इंटरेस्टिंग फर्स्ट पॉजिटिव डिग्री है, this is a very interesting story. अब इंटरेस्टर लगाऊँ लगाऊंगी और इंटरेस्टस्ट लगाऊंगी, नो, ये गलत हो जाएगा। मैं इसके साथ लगाऊंगी मोर और मच। मोर मच, मोर के साथ ही मच आता है, इसमें मस्ट आएगा, मोस्ट, सॉरी।
मोस्ट, ठीक हो गया। Interesting, more interesting, most interesting. Most interesting जो होगी वो सुपरलेटिव डिग्री होगी, मोर इंटरेस्टिंग यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री होगी। क्लियर? जब एक चीज़ का कंपैरिजन बाकी सबके साथ किया जाए वो सुपरलेटिव में आता है, दो चीज़ों का कंपेयर किया जाएगा वो कंपैरेटिव में आएगा, एक चीज़ को कंपेयर करेंगे अकेला उसकी खूबी या खामी बताएंगे वो हमारे पास पॉजिटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव होती है। So let's come on the book page number 33, वहाँ पे एक्टिविटी गिवन है वो करते हैं। हाँ जी देखें यहाँ पे है हार्ड, हार्डर, हार्डेस्ट, वही बात हुई, ई आर लगा के कंपैरेटिव बना, ई एस टी लगा के सुपरलेटिव बना। इंटरेस्टिंग था, more interesting, the most interesting, the superlative degree के साथ आता है। अब हम एक्टिविटी सॉल्व करते हैं। देखें पहली क्या है, my family and I went to visit Murree last summer. Of all the summers I have had, I would say this was the, इन्होंने गुड दिया है, गुड समर एवर। अब ऑल समर्स हैं, बाकी जितनी समर्स में ये यहाँ आए थे उसके साथ एक समर का कंपैरिजन कर रहे हैं, दो चीज़ों को कंपेयर कर रहे हैं, तो गुड के साथ कंपैरेटिव डिग्री आएगी बेस्ट, गुड बेस्ट बेटर, ठीक है, बेस्ट आएगा यहाँ पे। In Murree we enjoyed the horse ride, हमने हॉर्स राइड इंजॉय किया। I rode a horse that run fast and fast on the hills. No, कैसे कंपेयर हो रहा है, भाग रहा था तेज़ तेज़, तेज़ तरीन नहीं कहा उसने, कहा तेज़ भागा और तेज़ भागा, तेज़ तेज़ तेज़, ठीक है। तो हम लगाएंगे फास्ट है, फास्टर आएगा, faster and faster on the hills. आगे है we also climbed a tree and when I reach the highest branch I was tired than my sister. Compare हो गया आई और माई सिस्टर का, ठीक है। आई और देन का वर्ड जो होता है स्टूडेंट्स ये क्लियर कंपैरेटिव डिग्री में ही आता है, ठीक है। इसका कंपेयर हुआ इसके साथ, तो यहाँ पे मोर या मच टायर्ड हम क्या लगाएंगे? हाँ जी कंपैरेटिव डिग्री है तो हम यहाँ पे मोर टायर्ड लगाएंगे, ठीक है। मोर और टायर्ड यही वाला आ जाएगा, more tired than my sister. आगे है I bought a jacket which was quite expensive and my sister choose a sweater because she found it much cheap to buy. देखें जी, मच और मोर जो है ये दोनों कंपैरेटिव डिग्री में आते हैं। पहला ये कहती है I bought a jacket which was quite, एक ही चीज़ है, इसने अपनी जैकेट ख़रीदी थी, वो बहुत क्या थी, वर्ड इन्होंने एक्सपेंसिव दिया है, क्या मोस्ट या मोर लगाएंगे? नहीं जनाब, सिंगल है, एक क्वालिटी बताई है तो एक्सपेंसिव ही आएगा यहाँ पे, यही वर्ड यूज़ होगा, ठीक है। I bought a jacket which was quite expensive and my sister choose a sweater. अब इसके साथ इसकी सिस्टर ने कंपैरिजन किया है, उसने क्या किया है, उसने choose a sweater because she found it much आ गया, मच हमेशा कंपैरेटिव डिग्री में आता है, इसके साथ चीपर लगाएंगे, ठीक है, मच चीपर टू बाय। आगे देखें, after our trip I feel I am lucky boy on earth. After our trip I feel I am earth. देखिए जनाब, इसने अर्थ के साथ कंपैरिजन कर लिया खुद का, ओ my God, पूरी अर्थ के साथ इसने खुद का कंपैरिजन किया, तो ये क्या बनेगा, after our trip I feel I am the आ गया। जब भी द आता है तो कौन सी डिग्री आती है, superlative degree of adjective. The के साथ लकी है तो लकीएस्ट आएगा, I am the luckiest boy on the earth. देखें कितनी बड़ी खुशफहमी है, आप भी ऐसी रखते हैं, रखनी चाहिए, किसी तरह तो खुश रह लें। नहीं, आप बहुत अच्छे बच्चे हैं, बहुत अच्छे तरह से खुश रहते हैं, छोटी छोटी बातों पे खुश रहा करें, लेकिन हर वक्त हंसना भी अच्छी बात नहीं होती। देखिए जी, after our trip I feel I am the luckiest boy on on the earth, on earth. ये देख लें, इसको फिल कर लें। होप सो आपको आज का टॉपिक समझ आ गया होगा। इसको अच्छा सा याद कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। आप लोगों के लिए बहुत सी दुआएं, अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। Thank you so much.